हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो आज मैं बात करने वाली हूँ आपसे अपने मोगरे के प्लांट के बारे में और ख़ास तौर पर उसके पत्तों के पीले पड़ने की समस्या के बारे में बात करेंगे। क्या आपने सोचा है कि मोगरे के पत्ते अचानक से पीले क्यों पड़ने लगते हैं? तो चिंता न करें, आज हम आपको बताएँगे कि इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं और इन पत्तों को हरा-भरा कैसे रखा जा सकता है। मोगरे के पत्ते पीले होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे पोषक तत्वों की कमी, मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होना, आयरन की कमी होना और मैग्नीशियम जैसे कई पोषक तत्व हैं जिनकी कमी के कारण मोगरे के पत्ते पीले पड़ जाते हैं। और जैसे पानी ज़्यादा देना, अगर आप मोगरे के पत-, पौधे को ज़्यादा पानी देते हैं तो उसकी जड़ें सड़ सकती हैं, जिसके कारण पत्ते पीले पड़ने लगते हैं। और मोगरे के प्लांट को कम से कम फुल सनलाइट चाहिए, जिससे वो अच्छे से चलता है। अगर आप इसको पर्याप्त रोशनी नहीं देते हैं तब भी उसके पत्ते पीले पड़ने लग जाते हैं। और दूसरी बात, अगर उसमें कीट या रोग लगा हुआ है, कुछ कीट और रोग भी मोगरे के पत्ते को पीला कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं मोगरे के पत्ते को हरा भरा रखने के लिए कौन से पोषक तत्वों का इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहले आता है नाइट्रोजन। आप नाइट्रोजन युक्त खाद जैसे कि यूरिया या नीम की खल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरा आता है आयरन। आप आयरन सल्फेट या कैलेटेड आयरन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और तीसरा आता है मैग्नीशियम। आप मैग्नीशियम सल्फेट या एप्सम सॉल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी की बात करते हैं कि पानी इसे कैसे देना चाहिए। अगर गर्मियां हैं, मई जून का महीना है, तो आप इसको दिन में दो बार पानी दीजिए। सुबह अर्ली मॉर्निंग पानी दीजिए, दोपहर से पहले आप इसको पानी दे दीजिए, धूप में आप इसे पानी मत दीजिए। और शाम को जब, अ, छाया हो जाती है तब आप इसको पानी दीजिए। और सर्दियों में आप इसको तभी पानी दीजिए जब इसकी मिट्टी सूखी हो। और धूप की बात करें तो धूप इसको कम से कम छः सात घंटे की धूप इसको चाहिए ही है। और अगर आप इसको घर के अंदर रखते हैं तो ऐसी जगह रखें जहां भरपूर रोशनी मिलती हो। तो बात करते हैं कि इसमें कौन सी बीमारियां लगती हैं और कौन-कौन से इसमें कीट लग सकते हैं जो पत्तों को पीला करते हैं। जैसे पत्तों पे धब्बे होना, आप देख सकते हैं मेरे पौधे के पत्तों में भी सफ़ेद कलर के धब्बे हो रखे हैं। ये एक फंगल अटैक है, एक फंगल रोग है जो पत्तों को भूरे रंग के धब्बे बनाता जाता है। जैसे जड़ों का गलना, अगर इसकी जड़ें गल जाती हैं, उसमें फंगस अटैक हो जाता है, तो ये भी फंगल रोग है जो पौधे की जड़ों को सड़ा देता है, जिसके कारण पत्ते पीले पड़ने लगते हैं। तो अब हम ऐसा क्या करें कि जिससे हमारे पौधे हेल्दी और स्वस्थ रहें, जिससे इनके पत्ते खराब ना हो, फंगल अटैक ना हो। तो चलिए देखते हैं। आप इसमें अपने घरेलू उपचार भी कर सकते हैं, जैसे नीम की खल है, केले का छिलका है। नीम की खल को पानी में मिलाकर उसका पतला घोल बना लें। इस घोल को हर पंद्रह दिनों में मिट्टी में डालें। ये ना केवल पौधे को पोषण देगा बल्कि कीटों और रोगों से भी दूर रखेगा। और केले का छिलका, केले के छिलके में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। मिट्टी में केले का छिलका दबा दें या उसका घोल बनाकर पौधे पर स्प्रे करें।
बाजार से भी आप बहुत अच्छे से कीटनाशक दवाइयाँ लाकर अपने पौधे को हेल्दी बना सकते हैं। अच्छे से स्प्रे कीजिए ताकि इनकी सारी फंगस और कीटनाशक जो भी दवाई आप डालें उससे आपके पौधे हेल्दी रहें। तो अब बात करते हैं कि मोगरे के पौधे को साल में दो, दो से तीन साल के अंदर अंदर गमला चेंज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी रूट बाउंड हो जाती है, जिस वजह से भी इसकी ग्रोथ नहीं हो पाती अच्छे से, तो ये चल नहीं पाता। और पुरानी मिट्टी को निकाल दें और नई उपजाऊ मिट्टी का इस्तेमाल करें। मोगरे के पौधे को हल्की हवादार जगह पर ही रखें। इसका ड्रेनिंग सिस्टम पॉट का ऐसा होना चाहिए कि जिससे मिट्टी में पानी डालें तो आसानी से निकल जाए, ताकि इसकी जो जड़ें हैं उनको हवा लगती रहे। और पंद्रह दिन में, दस दिन में हमेशा इसकी गुड़ाई करते रहिए। गुड़ाई करने से पौधा हेल्दी और स्वस्थ रहता है। मोगरे का प्लांट एक हैवी फीडर प्लांट है। आप इसको हफ्ते में एक बार या दस दिन में एक बार खाद जरूर दीजिए। और लिक्विड खाद आप इसको हफ्ते में दो बार या दस दिन में दो बार दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको सॉलिड खाद देनी है, जैसे गोबर खाद देनी है या नीम खली देनी है या फिर सरसों की खली देनी है, तो आप इसको महीने में एक बार दीजिए, क्योंकि ये हैवी फीडर प्लांट है। अगर आप इसको अच्छे से खाद देंगे तो ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और जितने भी सूखे फूल हैं आप इनको निकाल दीजिए। सूखे फूल निकालने से क्या होता है कि जो एनर्जी प्लांट अपने नए पौधे को देना चाहता है, नई कलियों को देना चाहता है, वो सारे सूखे फूल ले जाते हैं और बीज बनाने में अपना सारा एनर्जी ले जाते हैं। इस वजह से सूखे फूलों को आप निकाल दीजिए ताकि नई कलियाँ बन सकें अच्छे से और नए अच्छे से फूल खिल सकें। ये मेरा प्लांट बहुत पुराना है, दो तीन साल पुराना प्लांट है, बहुत अच्छे से चल रहा है, लेकिन थोड़ी सी इसमें प्रॉब्लम होने की वजह से अब इसकी कलियाँ फूल नहीं आ रहे हैं। तो आपको मेरा वीडियो ये कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई वीडियो के साथ और नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।